मंडियों में गेहूँ की आवक कम हो गई है। मध्य प्रदेश जैसे बड़े गेहूँ उत्पादक राज्य में गेहूँ का उत्पादन कम हुआ है। यही कारण है कि मध्य प्रदेश एवं पंजाब जैसे बड़े गेहूँ उत्पादक राज्यों में गेहूँ की सरकारी खरीदी अब तक कम मात्रा में हुई है। गेहूँ की खरीदी का यह आंकड़ा बढ़ने की संभावना बहुत कम है। इधर गेहूँ के हाजिर एवं विदेशी वायदा बाजार में तेजी आने लगी है। इसका असर दिखाई देने लगा है। गेहूँ के बड़े खरीदार अब गेहूँ को स्टॉक करने लगे हैं। वही भारत में गेहूँ के वायदा बाजार पर रोक है। MSP पर गेहूँ की सरकारी खरीदी के आंकड़े सरकार के लिए संतोषप्रद नहीं है। सरकार ने करंट मार्केटिंग ईयर 2024 से 25 में अब तक एक सौ छियानवे लाख टन से अधिक गेहूँ खरीदा है, जो पिछले वर्ष की तुलना में अधिक है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम समेत सभी कल्याणकारी योजनाओं के लिए इसकी सालाना जरूरत एक सौ छियासी लाख टन है। खाद्यान्न की खरीद और वितरण के लिए सरकार की नोडल एजेंसी भारतीय खाद्य निगम एफसीआई अब बफर स्टॉक बढ़ाने के लिए 2024 से 25 सत्र में 310 से 320 लाख टन गेहूँ खरीद के अपने लक्ष्य को पूरा करने के प्रयास कर रही है। हालाँकि रबी सीजन की प्रमुख फसल गेहूँ की खरीद पिछले साल की समान अवधि के 219.5 लाख टन से अब तक 11 परसेंट कम हुई है। इसका मुख्य कारण मध्य प्रदेश और पंजाब में कम खरीद का होना है। वहीं मंडियों में भी गेहूँ के दाम मजबूत बने हुए हैं। इससे भी किसान मंडी में माल बेच रहे हैं। अच्छी क्वालिटी के गेहूँ की मांग अच्छी है और दाम बढ़ाकर दिए जा रहे हैं। सरकारी एजेंसियों के जरिए अभी गेहूँ की खरीद धीमी पड़ गई है। इसकी वजह बताई जा रही है कि किसानों को मंडी की तुलना में गेहूँ का भाव खुले बाजारों में अधिक मिल रहा है, इसलिए सरकारी गोदामों में गेहूँ कम पहुँच रहा है। इसका असर सरकारी गोदामों के भरने पर देखा जा सकता है। अगर गेहूँ का सरकारी भंडारण पर्याप्त नहीं होगा तो गोदामों में गेहूँ की मात्रा कम पड़ सकती है। इसके दूरगामी परिणामों में गेहूँ की महँगाई और स्कीमों में गेहूँ की कमी दर्ज की जा सकती है। इधर दूसरी ओर मंडी कारोबारी तो इस साल का सीजन देखकर आश्चर्यचकित हैं। उनका कहना है कि गेहूँ की पैदावार कम हो या अधिक हो, दो तीन माह का सीजन तो गेहूँ का बम्पर रहता है, लेकिन इस वर्ष एक दिन भी बम्पर आवक नहीं रही। मंडी प्रशासन सीजन में अलर्ट मोड पर रहता आया है, लेकिन मंडियों में व्यवस्था दुरुस्त पर आवक सुस्त होने से इस वर्ष का गेहूँ सीजन पिटा हुआ ही चल रहा है, जबकि गेहूँ तीन हजार दो सौ पचास रुपये से अधिक भाव पर बिक रहा है। वही कीमतों को नियंत्रित करने के लिए सरकार द्वारा जरूरत पड़ने पर खुला बाजार बिक्री योजना ओएमएसएस लाने के लिए अतिरिक्त स्टॉक रखने के बारे में सोचा जा रहा है। पिछले साल इस योजना के तहत 100 लाख टन से अधिक गेहूँ आटा मिलों और अन्य गेहूँ आधारित उद्योगों को भेजा गया था। एफसीआई ने मध्य प्रदेश सहित कई राज्यों में गुणवत्ता मानदंडों में ढील दी है।
यह भी बताया जा रहा है कि वित्तीय वर्ष 2024 से 25 में खरीद में गिरावट सरकार के लिए गंभीर चिंता का विषय हो सकती है, क्योंकि इसने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत 80 करोड़ से अधिक लाभार्थियों को मुफ्त राशन देने की योजना को 1 जनवरी 2024 से पाँच साल के लिए बढ़ा दिया है। ऐसे में जानकारों का कहना है कि देश में गेहूं की कमी देखने को मिल सकती है। Bureau report, Market Times TV.